दोस्तों, आप में से बहुत सारे व्यूअर्स ने अक्सर मुझसे पूछा है कि क्या हम एक PDF फाइल को Edit कर सकते हैं या PDF फाइल का मतलब क्या होता है और हम PDF फाइल्स को यूज़ क्यों करते हैं। तो आज आप ये वीडियो देखते रहिए और मैं आपसे इसी के बारे में बात करने वाला हूं। Namaskaar Dosto, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Technical Guruji. चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों ये देखिए, मेरे पास में यहाँ पे डेस्कटॉप में कुछ PDF फाइल्स हैं। फॉर एग्जांपल ये मेरा एक रिसर्च पेपर है, उसकी एक PDF फाइल है, जिसमें चार पांच पेज की PDF फाइल है। और ऐसे में इस फाइल को देख के लगता है अगर हम इसको ओपन भी करते हैं तो इस फाइल में एडिटिंग पॉसिबल नहीं है। लेकिन क्या ये बात सच है? क्या हम PDF फाइल्स में एडिटिंग नहीं कर सकते हैं या फिर हम PDF को यूज़ क्यों करते हैं? सबसे पहले अगर मैं आपकी बात करूं तो देखिए होता क्या है कि PDF फाइल्स में जो, अ, लेआउट है, जो इस फाइल की फॉर्मेटिंग है, वो एज इट इज़ रहती है। आप इसको कैसे भी मेल कीजिए, किसी भी वर्जन में ओपन कीजिए, किसी भी सॉफ्टवेयर में ओपन कीजिए, PDF फाइल का जो लेआउट है वो एज इट इज़ रहेगा और ये बाद में चेंज नहीं होता है। अगर हम बात करते हैं वर्ड वगैरह की, तो ऐसे में अगर आप वर्ड 2010 की फाइल है उसको 2013 में खोलते हैं, 2007 में खोलते हैं, तो वो बहुत ज़्यादा कई बार मिसमैच हो जाता है या फिर फॉन्ट्स दूसरे हो जाते हैं। तो इसीलिए अगर हम बात करते हैं ट्रांसपोर्टेशन की, अगर मैं आपसे बात करता हूँ पोर्टेबिलिटी की, तो अगर आप किसी भी डॉक्यूमेंट को मेल करते हैं, कहीं पे अपलोड करते हैं, या अगर आप चाहते हैं कि आप इसका एक आर्काइव बना सकें, तो ऐसे में PDF एक अच्छा ऑप्शन होता है जो आपको ये फ्लेक्सिबिलिटी देता है कि आप बड़े ही आराम से अपने डॉक्यूमेंट को जहां जैसे चाहें वैसे ट्रांसमिट कर सकें और उसमें कोई भी फॉर्मेटिंग चेंज नहीं हो। लेकिन दोस्तों ऐसे में PDF को Edit करना भी पॉसिबल है। मुझे एक सॉफ्टवेयर कंपनी जिसका नाम है वंडरशेयर, उसने अप्रोच किया और उन्होंने मुझे बताया अपने सॉफ्टवेयर PDF एलिमेंट के बारे में। हालांकि इस तरह की और बहुत सारे सॉफ्टवेयर अवेलेबल हैं ऑलरेडी मार्केट में। अडोबी का जो, अ, प्रो टूल आता है जहां पे आप प्रॉपर अडोबी एक्रोबैट के अंदर PDF फाइल्स पे काम कर सकते हैं, तो वो एक प्रोफेशनल टूल है। लेकिन ये भी एक बेसिक टूल है जो आपको मदद करता है PDF फाइल्स को Edit करने में, क्रिएट करने में या फिर कन्वर्ट करने में। आप बहुत बार परेशान होते होंगे कि PDF फाइल को वर्ड में कैसे कन्वर्ट करें या फिर एडिटिंग कैसे करें, तो वो मैं आपको बताऊंगा आप इस सॉफ्टवेयर के जरिए कैसे बड़ी आसानी से कर सकते हैं। हालांकि ये एक पेड सॉफ्टवेयर है, इसकी जो प्राइस है वो है अस्सी डॉलर, अ, विंडोज़ के लिए और मैक के लिए होता है करीब सौ डॉलर का। लेकिन ऐसे में मैं आपको रेकमेंड नहीं करूंगा कि आप इसको खरीद लीजिए, क्योंकि आप इसको अगर खरीदेंगे तो आपका पैसा तो लग जाएगा और ऐसे में आपको नहीं पता होगा कि आप इसको कितना यूज़ कर पाएंगे। लेकिन अगर आप एक प्रोफेशनल हैं, अगर आप PDF फाइल्स पे काम करते रहते हैं, तो आप इसको पहले ट्राई करके फिर परचेज कर सकते हैं। फिलहाल के लिए मैं आपको दिखाता हूं कि आप कैसे इस सॉफ्टवेयर की मदद से PDF फाइल्स को Edit कर सकते हैं। तो देखिए ये जो सॉफ्टवेयर मैंने इंस्टॉल कर लिया है, यहाँ पे नीचे मेरे मेन्यू बार में शो हो रहा है। जब मैं इसको ओपन करता हूं तो देखिए इसका लेआउट कुछ ऐसा आता है। यहाँ पे आपको चार ऑप्शंस मिलते हैं, PDF को Edit करने का, कन्वर्ट करने का, क्रिएट करने का या फिर कंबाइन करने का। अगर मैं Edit पे क्लिक करता हूं तो यहाँ पे मेरे को पूरी एक विंडो खुल जाती है। मैं यहाँ पे एक PDF फाइल को सेलेक्ट कर लेता हूँ और सेलेक्ट करने के बाद में जो PDF फाइल है वो कुछ इस तरीके से खुल गई। अब यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल इस डिज़ाइन की स्पेलिंग अगर गलत है, मैं सिर्फ एक क्लिक करूंगा और इस स्पेलिंग को मैं कुछ और मॉडिफाई कर सकता हूं और जो फॉन्ट है वो बिल्कुल सेम है। बड़े ही आराम से बस एक बार अगर क्लोज करूंगा तो फाइल सेव हो जाएगी।
ऐसे में यहाँ पे कुछ भी एडिटिंग करनी है, कुछ एक्स्ट्रा टेक्स्ट ऐड करना है तो यहाँ पे मेरे पास में उसका ऑप्शन मिल जाता है, तो यहाँ पे मैं कुछ एक्स्ट्रा टेक्स्ट भी ऐड कर सकता हूँ, जिस फॉन्ट में चाहूँ उस फॉन्ट में ऐड कर सकता हूँ। तो इस तरीके से इसके अलावा अगर आप चाहें तो आप इसमें मार्कअप कर सकते हैं, आप इसमें पेंसिल वगैरह से एनोटेट भी कर सकते हैं। अगर आपको कुछ करेक्शन करना है किसी फाइल में, आपको कुछ स्टैम्प्स लगानी है, अगर आप किसी डॉक्यूमेंट पे काम कर रहे हो तो ऐसे में आप फॉर एग्जांपल अप्रूवल है या डॉक्यूमेंट पे <laughs> कुछ अप्रूवल नहीं मिला है तो उस तरह की चीज़ें आप जो है यहाँ पे अपनी डेट के साथ में, टाइम स्टैम्प के साथ में बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं। अगर आप जाते हैं एडिटिंग में तो यहाँ पे आपको पूरा टेक्स्ट वगैरह का ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप एक फॉर्म क्रिएट कर रहे हैं तो ऐसे में आप एक इंटरेक्टिव फॉर्म भी क्रिएट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर नीचे फॉर्म कंप्लीट करने के बाद में एक ओके का बटन है तो आप यहाँ से अगर ओके का बटन लेके आते हैं तो ओके के बटन पर अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे ओके का बटन आ गया और इस ओके के बटन को अगर मैं यहाँ पे लेके आता हूँ तो इसके अंदर मैं लिंक लगा सकता हूँ कि ये क्लिक करने पे किसी वेबसाइट पे जाए, वेब लिंक पे जाए। तो ऐसे ही जो PDF में एडिटिंग और क्रिएशन के काम है वो आप इस सॉफ्टवेयर में कर पाएंगे बड़ी आसानी से। आप यहाँ पे फाइल्स में से कुछ सेलेक्टेड पेजेस को अलग एक दूसरी फाइल में एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, आप डॉक्यूमेंट्स को स्प्लिट कर सकते हैं, आप पेजेस को क्रॉप वगैरह कर सकते हैं। तो ये सभी ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं वाटरमार्क, बैकग्राउंड वगैरह के साथ में इस PDF एलिमेंट सॉफ्टवेयर में। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं तो आप अपनी फाइल को प्रोटेक्ट भी कर सकते हैं, उसके लिए आपको जाना पड़ेगा प्रोटेक्शन पे और ऐसे में अगर आप इंक्रिप्ट कर देते हैं तो आप यहाँ पे देख पाएंगे कि आपकी जो PDF फाइल है जिसमें भी आपने एडिटिंग करी है, जो भी आपने क्रिएट की है, तो वो एक पासवर्ड के बाद ही ओपन होगी। और उसके अलावा अगर आप चाहते हैं तो आप इवन इसकी प्रिंटिंग को भी डिसेबल कर सकते हैं, जिससे आपकी उस फाइल को कोई प्रिंट ही नहीं कर पाए। तो ये अगर आपका कुछ कॉन्फिडेंशियल मटेरियल है, अगर आप चाहते हैं कि वो आगे ऐसे ट्रांसमिट ना हो तो आप इन सब चीज़ों का यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे अगर मैं आपको दोबारा इसमें क्लोज करके बताता हूँ, यहाँ पे इसको मैं सेव नहीं करता हूँ और अगर मैं दोबारा इसकी विंडो खोलता हूँ तो यहाँ पे आपको कन्वर्ट करने का ऑप्शन मिलता है PDF फाइल। तो फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे एक फाइल ऐड कर लेता हूँ PDF फाइल और मैं उसको कन्वर्ट करता हूँ तो यहाँ पे आप उसको बड़े ही आराम से वर्ड में या एक्सेल में या पावर पॉइंट में या जिस भी ओरिजिनल फॉर्मेट में वो फाइल थी आप उस फाइल फॉर्मेट में उसको कन्वर्ट कर सकते हैं। और ये बिल्कुल प्रिसाइज conversion होता है एकदम इंडस्ट्रियल स्टैंडर्ड के हिसाब से। ये एक नॉर्मल ऑनलाइन टूल नहीं है जो एक फ्री टूल है, ये एक पेड सॉफ्टवेयर है, इसीलिए ये आपको उसके अकॉर्डिंग ही आपकी वैल्यू प्रोवाइड करता है। इसके अलावा यहाँ पे नीचे ओसीआर का ऑप्शन भी होता है कि अगर आपके पास में एक स्कैंड पेज है तो आप उसके अंदर ओसीआर टेक्निक से उन कैरेक्टर्स को रिकग्नाइज कर सकते हैं और बाद में एक सर्चेबल PDF फाइल को भी क्रिएट कर सकते हैं। आप फाइल्स को कंबाइन कीजिए, क्रिएट कीजिए और इन सभी कामों में आपकी मदद करता है। ये एक थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर है, बेसिकली अडोबी का अपना सॉफ्टवेयर नहीं है। अडोबी एक्रोबैट जो है वो डेफिनेटली इंडस्ट्री में एक बहुत ही बड़ा स्टैंडर्ड है, लेकिन ऐसे में अगर आपकी रिक्वायरमेंट इतनी ज़्यादा हाई एंड नहीं है तो ऐसे में ये अस्सी डॉलर या सौ डॉलर का सॉफ्टवेयर अगर आप चाहते हैं तो परचेज कर लीजिए। वैसे एक नॉर्मल यूजर के लिए मैं इसको इतना स्ट्रांगली रिकमेंड नहीं करता हूँ, आप इसको ट्राई कर सकते हैं। इसमें एक ट्रायल वर्जन अवेलेबल है यहाँ पे और अगर आप ट्राई करते हैं तो आपको शायद इसके अंदर कुछ वाटरमार्क वगैरह आता है, लेकिन उसके अलावा आप नॉर्मल अपनी फाइल्स में किसी भी तरह की एडिटिंग है वो यहाँ पे कर सकते हैं।
दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप जान गए होंगे कि PDF फाइल्स क्या होती हैं, हम उनका यूज़ क्यों करते हैं, उनमें एडिटिंग हो पाती है या नहीं हो पाती है, और ऐसे में इस सॉफ्टवेयर की मदद से आप कैसे बड़ी आसानी से एडिटिंग या conversion वगैरह कर पाएंगे। दोस्तों, फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव हो तो आप नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा, और अगर आपने अभी तक technical guruji को Subscribe नहीं किया है तो आप इस वीडियो को लाइक और Share करने के साथ साथ चैनल को Subscribe भी कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना यहाँ पे इसी तरह की टेक वीडियोज़ बहुत सारी जो आप देख सकते हैं ऐसी वीडियोज़ लेके आता रहता हूँ। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।